Hello friends, इस वीडियो में जो collective Nouns हैं, Important collective Noun हैं, वो इस वीडियो में 21 से लेके 40 तक देखेंगे, 20 collective Noun. और आपको जैसे ऊपर लिखा है बर्ड डिनोटिंग ग्रुप्स, जो किसी ना किसी के ग्रुप को बताते हैं। जैसे किसी का आ टीम ऑफ प्लेयर, जो प्लेयर की टीम होती है, आ ग्रुप ऑफ स्टूडेंट, तो स्टूडेंट्स का ग्रुप होता है। तो इस पर मैं एक वीडियो पहले बना चुका हूँ, जो पार्ट वन है, वो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा उसका, आप उसको जाके देख सकते हैं। चलिए इसको शुरू करते हैं। और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यार, और बेल आइकन को प्रेस करें। तो पहला क्या है इसमें 21, जो पत्थरों का ढेर होता है उसको हम क्या कहते हैं, a heap of stones, a heap of stones कहते हैं पत्थरों का ढेर। अगला देखते हैं 22 है आ वार्डरोब ऑफ क्लॉथ्स, जो वस्त्रों का संग्रह होता है उसको हम कहते हैं आ वार्डरोब ऑफ क्लॉथ्स। अगला देखते हैं 23, जो भद्र नारियों का समूह होता है उसको हम कहते हैं a bevy of ladies, a bevy of ladies. और अगला देखते हैं 24, घास का गुच्छा, जो घास का गुच्छा होता है उसको हम कहते हैं a tuft of grass, a tuft of grass. आगे देखते हैं जो मछलियों का समूह होता है उसको हम कहते हैं a shoal of fishes, a shoal of fishes. अगला देखते हैं जो चाबियों का समूह होता है उसको क्या कहते हैं हम, चाबियों का जो गुच्छा होता है उसको हम कहते हैं a bunch of keys, a bunch of keys, जो चाबियों का गुच्छा होता है। अगला देखते हैं जो बालू का ढेर होता है उसको भी हम हीप बोलते हैं, a heap of sand, sand means बालू और हीप मीन्स ढेर। अगला देखते हैं जो खिलाड़ियों का दल होता है तो उसको कहते हैं आ टीम ऑफ प्लेयर्स, वो टीम होती है, आप टीम ऑफ प्लेयर्स। अगला देखते हैं जो नर्तकों की मंडली होती है, नर्तकों की, तो उसको कहते हैं a troupe of dancers, a troupe of dancers, a troupe of dancers. और एक और ट्रूप होता है T R double O P, इसका मतलब होता है soldiers, a troop of soldiers, इसका मतलब होता है सोल्जर। अगला देखते हैं 30, a chain of mountains, जो पर्वतों की श्रेणी होती है उसको हम कहते हैं आ चेन ऑफ माउंटेन्स। आगे देखते हैं 31, तो 31 में क्या है, आ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जो निर्देशकों की जो मंडली होती है उसको हम कहते हैं a board of director, a board of directors, जो निदेशकों की जो मंडली होती है उसको कहते हैं हम आ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। अगला देखते हैं 32, अनाज का जो गट्ठर होता है उसको हम क्या कहते हैं, a sheaf of grains, a sheaf of grains.
अगला देखते हैं, आ बैंड ऑफ म्यूजिशियन, जो संगीत, संगीतकों की जो मंडली होती है उसको हम कहते हैं a band of musician. Band से ही साउंड आ रहा है कि म्यूजिक, म्यूजिक से मतलब संबंधित है। अगला देखते हैं, जो न्यायाधीशों का जो समूह होता है उसको हम कहते हैं ज्यूरी। तो आ जूरी ऑफ जजेस, जूरी ऑफ जजेस। अगला देखते हैं, जो वृक्षों का समूह होता है उसको हम कहते हैं क्लम्प। तो a clump of trees, a clump of trees. 36 देखते हैं, जो श्रमिकों की संघ होता है, श्रमिकों का, तो उसका होता है आ यूनियन ऑफ वर्कर्स। जो संघ होता है उसको कहते हैं यूनियन और वर्कर्स को कहते हैं श्रमिकों। तो इसका क्या होगा, a group, a union of workers. अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक जरूर करें। अगला देखते हैं 37, जो गाना गाते हैं उनके समूह को क्या कहते हैं, जो गाना गाते हैं सिंगर होते हैं उसको कहते हैं a chorus of singers, a chorus of singers. आगे देखते हैं आ ट्रूप ऑफ आर्टिस्ट, और, और अभी पीछे देखे थे तो उसको हम a troupe of artist, a troupe of dancers भी हो सकता है। जो कलाकारों की मंडली होती है उसको कहते हैं हम ट्रूप। और जो T R double O P है इसकी भी साउंड ट्रूप ही होती है, तो इसका मतलब होता है साउंड, जो सोल्जर होते हैं, जो सोल्जर होते हैं हमारे सैनिक होते हैं उनके समूह को हम कहते हैं ट्रूप। और जो टी आर और ये जो ये स्पेलिंग है इसका मतलब होता है आर्टिस्ट, कलाकारों की मंडली। और इसका एक और होता है आ ट्रूप ऑफ डांसर्स। 39 है a hamlet of huts in village, जो गांव में झोपड़ियों का एक ठिकाना होता है उसको हम कहते हैं हेमलेट, हेमलेट। अगला देखते हैं 40, इसका है क्या, आ लीग ऑफ नेशंस, जो राष्ट्रों का संघ होता है, कई देशों का जो संघ होता है उसको कहते हैं हम a league of nations. Thank you friends. अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें और जाते जाते लाइक ज़रूर करें अगर वीडियो पसंद आई है तो। चलिए मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।